हेलो फ्रेंस स्वागत है आज की इस वीडियो में आज हम बना के दिखाएंगे आपको नमक और खानों सोडा बोलते हैं उसे और एक नीबू डालना है तो देखते हैं फ्रेंस इन दोनों तीनों को मिलाकर क्या रियक्शन होता है तो ये मेरे पास इसमें खाना सोडा है कुछ ब्रेकिन सोडा भी बोल सकती है और इस वाले के बे में नमक है तो मुझे इस ग्लास में थोड़ा पानी डालना है तो देखी फ्रेंस मैंने दूसरे ग्लास में पानी ले रखा है कुछ इस तरह से पानी लेना है आपको ये पानी ज्यादा है थोड़ा कम कर देते हैं देखी इतना पानी लेना है, इतना पानी लेना है आपको, अब इसमें डालते हैं थोड़ा सकते, खाना सोड़ा बोलते हैं, ब्रेक इन सोड़ा बोलते हैं, इतना डालना है, इस पानी में डालना है, पहले हम इसमें नीवू डालेंगे, इसमें हमें नीवू डालना है, देखी प्रे इस बज़े से ऐसा लग रहा है देखने में खराब लेकिन यह खराब बाहर से हुआ है अंदर से नहीं हम इसमें पहले निवू डालते हैं देखी फ्रेंज यह निवू बाक्य में खराब हो चुका है हम दूसर लेते हैं तो फ्रेंस मैंने निवू डाल रहा हूँ मैं इसमें देखी फ्रेंस ऐसी कुछ आपको डालना है अब इसमें नमक की बारी है नमक डालते हैं इसमें नमक है इतना नमक डालना है आपको इतना नमक डाल दिया मैंने इसमें अब इस खाने सोडा की बारी है इसमें डालने की देखते हैं फ्रेंस इसमें क्या रियक्शन होता है हमारा एक्सपेरिमेंट बाकर में कामियाब होता है या नहीं तो फ्रेंस देखिए डालते हैं हम इसमें खाना सोडा देखी फ्रेंस मैंन इसमें धकन डाला है जानबूज के देखते हैं कि इसमें क्या reaction होता है धकन में भी तो friends देखिए इसमें कुछ तरह से बबल आ रही हैं देख सकते हैं आप मैं इसे चला कर देखता हूं तो देखिए आपने इस तरह से करने से इसमें कोई भी reaction नहीं होता है देखिए मैं चाकु से भी चला रहा हूं तो एस experiment आप भी कर सकते हैं अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो आप वीडियो को like करें, share करें, subscribe करें हमाई चैनल को मिलते हैं next वीडियो में, next वीडियो में हम बना कर दिखाने जाएंगे आपको यानि कि बताएंगे, सिखाएंगे एक तान और एक चौबे से बनी हुई बंदू, यानि कि उसे कुछ भी कह सकते हैं अपनी भासा में तो next वीडियो में जलती मिलते हैं